Mohan station pahuch chuka था। इस सेंटेंस की English जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए हम इस सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करते हैं। सेंटेंस के अंत में है चुका था। यदि सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ चुका था, चुकी थी, चुके थे आता है, इस तरह का सेंटेंस होता है past perfect tense का। और ये past perfect tense का अफर्मेटिव है। पास्ट परफेक्ट के अफर्मेटिव सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करने का स्ट्रक्चर होता है, पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट सेंटेंस का मोहन एक नाम है तो पहले सब्जेक्ट लिखेंगे मोहन, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैड, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म। वर्ब है पहुंच चुका था, पहुंचना की English रीच, रीच का थर्ड फॉर्म रीच्ड। उसके बाद स्टेशन, पहले the station, Mohan had reached the station, Mohan station पहुंच चुका था, इसकी English है Mohan had reached the station. तो दोस्तों अगर यह सेंटेंस नेगेटिव हो, जैसे कि मोहन स्टेशन नहीं पहुंच चुका था, तो हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगता है। मोहन स्टेशन नहीं पहुंच चुका था, इसकी English Mohan had not reached the station, Mohan had not reached the station. अगर यह इंटरोगेटिव सेंटेंस हो, जैसे कि क्या मोहन स्टेशन पहुंच चुका था, तो क्या से शुरू हुआ है यह सेंटेंस, तो क्या की English नहीं लिखेंगे, पहले हेल्पिंग वर्ब फिर सब्जेक्ट। इसकी English had Mohan reached the station, had Mohan reached the station. दोस्तों इसी तरह के और भी Hindi to English translation video देखने के लिए इस चैनल के past perfect continuous tense के प्ले लिस्ट में जाएं, वहां पे आपको ऐसे और भी सेंटेंसेस का translation video मिल जाएगा।